नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, किसी भी फाइटर जेट के लिए सफलता का पैमाना अगर देखना हो तो वो होता है कि इसके अंदर कितनी बार टेक्निकल प्रॉब्लम आई है या नहीं आई है। इसके अलावा उसके कितने एक्सीडेंट हुए हैं या कितनी बार वो इस टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से दुर्घटनाग्रस्त हुआ है। और जहां तक हमारे LCA तेजस जो कि लोकली बनाया जाने वाला फाइटर जेट है, इसकी बात करें तो अभी तक एक बार भी ये दुर्घटनाग्रस्त नहीं हुआ है। हालांकि दोस्तों, एक बार ऐसा हो सकता था, ऐसा होने वाला था, लेकिन हमारे एक विंग कमांडर वरुण सिंह जी की वजह से ऐसा नहीं हुआ और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा शौर्य दिखाया और इसी वजह से उन्हें Shaurya Chakra से भी नवाजा जा रहा है हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स के विंग कमांडर वरुण सिंह जी को Shaurya Chakra दिया जा रहा है, स्पेशली जो उन्होंने बहादुरी दिखाई। और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अपनी अक्टूबर 12 की स्टेटमेंट के अंदर बताया था कि विंग कमांडर वरुण सिंह तेजस के ऊपर एक सोर्टी ले रहे थे, यानी उन्होंने तेजस को लेके एक उड़ान भरी थी। और स्पेशली दोस्तों ये इसलिए किया गया था कि इसके नए फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम और साथ ही इसके प्रेशराइजेशन सिस्टम, जो लाइफ सपोर्ट इन्वायरमेंट और कंट्रोल सिस्टम होता है, उसको चेक करने के लिए ये किया जा रहा था। और उस समय तेजस ने अपने बेस से काफ़ी दूर तक सोर्टी ली थी, यानी बेस से यह काफ़ी दूरी तक गया था। और दोस्तों उस सोर्टी के दौरान क्या हुआ कि कॉकपिट के अंदर प्रेशराइजेशन सिस्टम फेल हो गया हाई एल्टीट्यूड पे जाके। तो ऐसे में दोस्तों उन्होंने इससे डिसेंट करना शुरू किया, लोअर एल्टीट्यूड पे लैंड करने के लिए आना शुरू किया, लेकिन ऐसा करते हुए फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम भी फेल हो गया, जिसका मतलब है कि एयरक्राफ्ट के ऊपर से कंट्रोल पूरी तरह से ख़त्म हो गया। और ये एक अभूतपूर्व समस्या थी, ऐसी पहले कभी नहीं हुआ था। और इसके अंदर एल्टीट्यूड का लॉस एकदम से होता है, फाइटर जेट ऊपर नीचे जाता है, जी लिमिट की एक्सट्रीमिटीज़ को यह देखता है, यानी कि जी लिमिट बहुत ज़्यादा हायर हो जाती है। ये सारी बात मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस अपनी स्टेटमेंट के अंदर बता चुकी है। और ये सिचुएशन ऐसी थी जो कि बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम थी, स्पेशली फिजिकली और मेंटल स्ट्रेस भी बहुत ज़्यादा थी इस सिचुएशन के अंदर, और ये एक लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन थी। लेकिन वरुण सिंह जी ने अपने आप को मेंटेन रखा, अपना आपा नहीं खोया, उन्होंने अपना मेंटल बैलेंस बना के रखा और अपने एक्सेप्शनल फ्लाइंग स्किल्स को दिखाया और जल्द ही उन्होंने एयरक्राफ्ट को कंट्रोल में ले लिया। और फिर दोस्तों 10,000 फीट की ऊंचाई पे एयरक्राफ्ट ने फिर से एक बार टोटल लॉस देखा, पूरा कंट्रोल इसके ऊपर से खो गया। ये एकदम से मैनूवर करने लगा, यानी इधर उधर होने लगा और इसकी पूरी पिचिंग अनकंट्रोल हो गई। और ऐसी सिचुएशन के अंदर होता क्या है, पायलट फ्री होता है, उसे पूरी आज़ादी होती है कि वह एयरक्राफ्ट से इजेक्ट हो और उसके बाद फाइटर जेट का जो भी हो वो देखा जाता है, क्योंकि इसके अंदर उसकी खुद की लाइफ को ही बहुत ज़्यादा लॉस होने का खतरा होता है। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, उन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करेज को दिखाया और उन्होंने फाइनली एयरक्राफ्ट को सेफली लैंड करवाया। यानी कि दोस्तों जो पायलट की एक काल होती है ड्यूटी की, उसे जो बताया जाता है, समझाया जाता है, उसको भी उन्होंने इग्नोर कर दिया और उसके बाद में उन्होंने अपनी लाइफ का रिस्क लेते हुए एयरक्राफ्ट को बचा लिया। और दोस्तों, इससे हमें एक तो फ़ायदा ये हुआ कि हमारा एयरक्राफ्ट बच गया, इसकी इमेज भी ख़राब नहीं हुई। हालांकि दोस्तों, टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी दोस्तों ये अभी तक का ऐसा है कि इसका एक भी एक्सीडेंट नहीं हुआ है और ये उन्हीं की वजह से है। और साथ ही दोस्तों, इससे हमें एक एक्यूरेट एनालिसिस भी मिला कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हुई थी और इसका कारण क्या था और अब इसे कैसे सोल्व किया जा सकता है। तो दोस्तों, इस तरह के क्विक डिसीजन, हाई प्रोफेशनलिज्म की वजह से उन्हें Shaurya Chakra से नवाजा जा रहा है। और उन्होंने न केवल LCA Tejas को बचाया बल्कि दोस्तों बहुत सी सिविलियन प्रॉपर्टी का भी नुकसान होने से बचाया और साथ ही जो एक पॉपुलेशन थी ग्राउंड पे उसको भी सेव किया बिना अपनी खुद की जान की परवाह किए। तो ऐसे वीरों को हमेशा सैल्यूट है। धन्यवाद। जय हिंद।